तो दोस्तों इस जर्नी की शुरुवात बिवाडी से होती है, और हम दिल्ली पहुच गए, वहाँ पे हमें मिले भीमान सु सर्माजी, जिनौने हमें दिल्ली गुबाया, बहुच से लोगों से मिलाया, और दिन की शुरुवात उन्होंने लोबी गारडन से की, हम साड़े 5 ब निवाद करते हैं और हमारी टीम कि उन्होंने लोबी गार्डन में इतने अच्छे से गुमाया ना पक्चियों की चहचाट और पानी के जरने क्या फवारे चल रहे थे और वो इंद्रधनुस है ना वो तो आगे वीडियो में दिखी जाएगा आपको कि पानी से किस तरह बन कभी दिल्ली आप भी आओ ना तो इस गार्डन को जरूर देखके जाना इसमें क्या बतक तह रहे थे पानी में आपको बतक भी दिखाऊंगा आगे और यह इंद्रधनुस द्यान से देखिए इसमें क्या गजब है क्या गजब नजा रहा है इस इंद्रधनुस का और यह प शुरुआत की और यह सब चीजें देखके तो आप जानी सकते दिन की कैसी शुरुआत हुई होगी तो गाईस इस फुवारों को तो आपने देखी लिया है अब चलिया मिलते छोटे छोटे जानवरों से जो की हैं बतक तो हमें ये देखे बतक मिली, इस पानी के किनारे पे हमें ये बतक देखने के मिली और इनसे भी हमने high hello किया और उनसे खूब सारा प्यार किया आगे थोड़ा सा चलते हैं तो कवे दिखाई दिये, कितने सारे कवे देखे आप ध्यांसे और यार इन फूलों की तो क्या ही बात बोलू मैं इतने ज़्यादा सुन्दर थे कि दिल तो कर रहा था सारे फ्लावर्स को अपने घर लेके आ जाएं यार क्या और ये तो गाइस इसकी तो बात ही क्या करूँ ये जो महल था ये तो बगीचे के बीच में क्या खुबसूरत दिख रहा था मैं अपने दिल की भावना व्यक्त नहीं कर सकता मुझे ना नीचर से बहुत जादा प्यार है पेड़ पोदों से पक्छियों से तो दिन के सुरुवात लाजवाब हुई थी यहीं से तो इस गार्डन को तो देख लिया है अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो दोस्तो जरनी इतने पर इखतम नहीं होती उसके बाद हम सिधा मिलने जाते हैं सीपी जोसी सर से वहाँ पे हम काफी समय उनके साथ वियतीत करते हैं इसी तरह शाम हो जाती है उसके बाद हम शाम को राइड पर निकलते हैं और हिमानसु जी हमें खूब गुमाते हैं पूरी दिल्ली हम इंडिया गेट जाते हैं लाल किला जाते हैं चांदनी चोग और बहुत सारी नई नई जगे पर हिमानसु जी हमें गुमाते हैं धेर सारे ओफिस दिखाये उन्होंने और बहुत सारी चीजे हमने देखी जो कि हमने इस से पहले कभी दिल्ली में नहीं देखी थी वाकी में नहीं देखी थी तो इस तरह आमारी जरनी खतम होती है और हम अपने घर सुबा पांच बजे निकलते हैं धन्यवाद